आज हम बनाएंगे एकदम मसालेदार और टेस्टी पुलाव बहुत ही जादा यमी बनता है ये तो अगर आपके घर कैस्ट आए हो या कोई सेलेबरेशन हो या फिर वैसे ही आपका चावल खाने कामन कर रहा है तो ये रेसिपी आपको जरूर चाहिए लेकिन इससे पहले कि हम करें अगर आप में चानल पर नए है तो सब्सक्राइब कर दीजिए चले शरू करते हैं सबसे पहले हम एक कड़ाई में डालेंगे दो टेबल स्पून्स घी अब घी के जगह आप ऑईल भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन घी का जो फ्लेवर है वह स्यादा अच्छाता है साथ इसमें डाल देंगे 1 तेजपता, 1 दालचीनी, 3-4 लॉंख, 1 बड़ी इलाईची और डालेंगे हम 1 टीस्पून जीरा इसे एक बार मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्यास इस तरह लंबे स्लाइसिस में प्यास को काटना है और डाल देना है और फिर इसे पकाएंगे हम जब तक ये जो प्याजन का कलर ब्राउन नहीं हो जाता ये देखिए इसका कलर अच्छे से ब्राउन हो चुका है ऐसा ही कलर हमें चाहिए बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है नहीं तो ये जल जाएंगे ऐसे ही कलर रखना है और एक ब पाउडर और एक टी स्पून गरम मसाला अब इसमें पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सब पानी डालना है ताकि इस तरह से यह देखिए पेस्ट इसका बन जाए और फिर यह पेस्ट जो हमने मसालों का बनाया है इसे हम डाल देंगे प्याज में इसकी साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा टी स्पून अद्रक लसुन का पेस्ट और इसे अच्य से एक बार मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे कुछ सबजियां सबसे पहले एक कटा हुआ टमाटर आधा कप मतर और एक कटा हुआ आलू इसको भी साले हैं वो भी अच्छी तरह से लग जाए और फिर एक पार यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो इसमें हम डालेंगे चावल तो यहां पर मैंने लिया है एक कप चावल इन्हें पानी में पहले 20 मिनट तक मैंने भिगो कर रखा है फिर इसका पानी निकाल कर साइट पर कर और यह जो चावल है वो इसमें डाल दिये इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे लेकिन हलकी हाथों से नहीं तो यह जो चावल है वो तूट जाएंगे और जो पुलाओ है वो अच्छा नहीं बनेगा अब हम इसमें डालेंगे पानी पहले एक कप पानी डालेंगे और फिर च्ब दूसरा कब पाणी डालने लगें तो इसे पूरा मत भरये थोड़ा सा छोड़ दीजे थोड़ा सा कम पानी डालेंगे जैसे कि आप सोची अगर आप दो बड़े चंबच पानी निकाल दीजिए तो जतना पानी वचता है उतना पानी हम इसमें डाल रहे हैं अब पानी बस एक पार बॉयल होना शुरू हो जाए तो इसे हम ढ़क कर पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर करीब 12-15 मिनट तक बीच में आप एक बार चेक भी कर सकते हैं जब आपको लगे कि इसका पानी जो सूख गया है और चावल पक चुकी है तो ये बिलकुल रेडी हो जाएगा अब कुलाओ अच्छी तरह से पक चुका है एक तम खिले खिले चावल बने हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं बस कर्मा गरम आप इससे सर्फ कीजे चाहे तो रायता है उसके साथ इसे खा सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और जाने से पहले इस वीडियो का ज़रूर लाइक कर दीजे और अगर में चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब थैंक यू फर वाचिंग आइस